हाई दोस्तों कैसे आप सभी लोग मैं फिर से आ चुका हूँ एक और नई अन्बोक्सिंग के साथ अपल आइफोन 15 इस चैनल में पिछले कुछ टाइम से काफी सारी अन्बोक्सिंग की वीडियो आ रही है तो काफी जादा एक्साइटेड हूँ इस फोन को अन्बोक्स करने के लिए तो फटा फट से एक भी सेकेंड बिना वेस्ट की है इस फोन को अन्बोक्स करते फिर दीरे दीरे हम लोग सारी बात चीत करेंगे एक एक करके तो ये रहा हमारा प्यारा सा आईफोन का डब्बा और मेरे पास ये आईफोन 15 ब्लैक कलर में है और पीछे से अगर आपको डब्बा दिखाओं तो फ्लिपकार्ट की महरबानी आपको साफ साफ दिख जाएगी डब्बे का बहुत ही बुरी तरीके से बलातकार कर दिया है डिलिवरी वाले ने खेर कोई नहीं वही एक प्रीमियम सा एपल का डब्बा मिल जाता है आपको जो कि आप एक्सपेक करोगे एपल से बाकी पीछे इसका वेरेंट लिखा है जो की 128GB है और हाँ ये एंडिया स्मार्टफोन है जो की काफी ज़्यादा मस्ट चीज है अपल स्टीकर मिल जाता है तो मैं इसको फटाफट से ओन करता हो सेटप करता हो फिर आपसे मिलता हो ये रहा हमारा खुबसूरा सा आइफोन 15 जिसके लुक्स अपने आप में काफी ज़्यादा प्रीमियम है और मुझे आइफोन 15 में इसका ब्लैक कलर सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है और इसके बाकी भी कलर से जैसे की ब्लू मिंट हो गया ग्रीन यलो पिंक और ना जाने कौन-कौन से वह सारे कलर काफी ज़्यादा बेकाल लगे एक थोड़ा सा सही था ब्लू वाला कलर दिंगिन वह थोड़ा सा हलका और फिका-फिका लग रहा था और ये ब्लैक 15 में आइफोन 14 और 13 के कंपैर्जन में काफी एदा छोटे होटे चेंजिस किया गया है जैसे कि इस बार ग्लास पैक पैनल हटा के फ्रोस्टेट बैक दिया गया है और उसकी बाद अगर आप ध्यान दोगे तो इसके साइट अलुमीनियम के है लेकिन कॉंटोर्ड है इनसे पहले कि ऐपोन थे उनके साइट थोड़ा शाप थे जो कि ऐफोन के फीट पोड़ा सा असी करते है। लेकिन इस बार अप्ल यह तोड़ा सा कर दिया। जो कि बहुत जादा है अच्छा एन्न आइंड फील देता है। जब आप इस फून को अपने हाथ में पकड़ोगे तो आपको एकदम प्रीमियूम और जबदस्त अफील आएगा बाकी इसकी की हाइलाइट दिया गया है इस बार लाइटनिंग पोर्ट अटाक के टाइप C इसकी एकदम चिल्ला चिल्ला के मार्किटिंग की गई थी बाकी सारी चीज़ें एकदम सेम है बटन प्लेस्मेंट से लेके म्यूट स्विच्ट कुछ हो ना हो सैटिस्पाइंग यह जबू सैटिस्पाइंग है लेकिन मुझे अभी-भी इसकी डिजाइन के काफी बड़ा ड्रोबैक दिखा या तो आप दूसरा कलर चूस कर लो या फिर अपने हाथ को इदम बोन ड्राय करके रखो वन्हा फिंगर प्रिंट्स की फील को काफी ज़्यादा कर सकते है अगे भरते हैं इसकी मज़तार सी डिस्प्ले की तरफ तो यहां पर आपको सबसे पहले दिखाए देता है इसका पढ़ियासा डायनमेक आइलेंड एपल ने नौच अठाके आइफोन 15 में इस बार डायनमेक आइलेंड दिया है जो दिखने में काफी ज़्यादा कूल लगता है सामने से अगर आपको कोई फोन देखेगा तो इसको एकदम प्रो सीरीज वाली फील आएगी बाकी बात करें डिस्प्ले स्पेस्फिकेशन की तो आइफोन 15 में आपको 6.1 इंचिस की सुपर रेटिना XDR OLED डिस्प्ले मिल जाती है वो भी 60 Hz रिफ्रेश्ट के साथ और इसी के साथ साथ आपको 2000 nits तक की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है और इसकी डिस्प्ले में आपको HDR10 और Dolby Vision का भी सपोर्ट मिलता है एक एक करके बात करते हैं तो इसका डिस्प्ले के साथ काफी जादा कॉम्पैक्ट सा है इसलिए इसके colors, contrast, overall experience काफी जादा बहतर रहता है जो कि आप एक typical Samsung display से expect भी कर सकते हो पर इसका सबसे बढ़ा drawback है इसका 60 Hz refresh rate का panel आप लोग को भले ही लगता हुगा कि Apple के animation साफी जादा smooth है लेकिन इसका 60 Hz feel होता है और अगर आप 120 Hz से इसको compare करते हो तो आपको साफ साफ difference feel हो जाएगा बट-बट मुझे यह पता है Apple क्यू 60 Hz देता और 120 Hz नहीं देता क्यूंकि Apple को अपने pro models भी तो बेचने है और एक camera lens की dump पे तो नहीं बेच सकता वो कुछ और features भी तो चाहिए अपने pro models को बेचने के लिए तो उसके लिए उसने non pro के साथ बड़ा अन्याय कर दिया बात करें इसकी peak brightness की तो यह चीज तो best है outdoors में जब कभी भी आप phone को outdoor में use करते हो तो आपको बिल्कुल भी visibility issues नहीं मिलेंगे इसकी 2000 nits की peak brightness को use करते टाइम आपको outdoor में काफी ज़्यादा आराम रहेगा आपको इसकी display में अपनी आखे नहीं डालनी पड़ेंगी बिना आखे डाले ही आपको काफी ज़्यादा अच्छे से सब कुछ दिखाए देगा display में ये वाला phone एकदम 10 on 10 है हाँ हाँ refresh rate को छोड़के अगर वो होता तो इसकी display काफी ज़्यादा सही रहती परते हैं इस phone की performance की तरफ तो apple अपने phones में काफी ज़्यादा तगड़ी तगड़ी चीज़े देता है जिससे apple के users को बिल्कुल भी किसी भी चीज में compromise नहीं करना पड़े और उन में से एक चीज है इसका प्रोसेसर आइफोन 15 में आपको पिछले साल की प्रो सीरीज का प्रोसेसर मिल जाता है जो की है A16 Bionic चिपसेट वही जो 14 प्रो और प्रो मैक्स में आता था और उसके साथ साथ आपको 6GB की RAM दी गई है 128GB स्टोरेज वो तो मैंने बताई दिया था आपको और यह आइफोन iOS 17.4 के गेमिंग परफॉर्मेंस में जा सकता है यह तो होगे स्कोर्स की बात चलो अब प्रैक्टिकल यूसेज की बात करते हैं मैंने इसमें BGMI खेला जिसका खेलने का बिल्कुल भी मन नहीं था मुझे और उसकी सेटिंग आप देखी सकते हैं अपने स्क्रीन पे और गेमिंग प अबर आल परफॉर्मेंस की बात करें तो डेली यूसेज हो है या फिर कोई भी एक्स्ट्रीम यूसेज दोनों में आईफोन 15 स्टेंड़ाउट करता है अराम से सारे स्ट्रेस स्ट्रेस को पास कर लेता है परफॉर्मेंस एकदम टॉप अफ द लाइन मिलती है आपको इस फ चीज थोड़ इसी गलत है क्योंकि आप आप आइफोन 15 को 27 वाट तक की मैक्स चार्जिंग स्पीड में भी चार्ज कर सकते हो मैक से फाइलेस चार्जिंग में आपको 15 वाट का सपोर्ट दिया गया है जो कि पुराने मॉडल जैसा एकदम सेम टू सेम है और अगर आपको अ लोड़ी सी capabilities देख लेते ऐसे काफी ज्यादा drastic चेंज आया iPhone की connectivity में क्यूंकि आप अपने type-c port को use करके इससे काफी ज्यादा डिवाइस कनेट कर सकते हो, for example आप अपने keyboard को connect कर सकते हो, mouse को connect कर सकते हो, external pen drive, external SSD बगरा बगरा, बहुत सारी चीज़े connect हो जाएंगी, पहले जब आपका iPhone होता था, और आपको उससे फाइल्स ट्रांसफर करने हो थी, तो अगर आपके पास MacBook रहता था, तो well and good, लेकिन अगर आपने गलती से iPhone के साथ Windows laptop को connect कर दिया, और आप वो वाले users निकल आए, तो आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत होती थी अपने फाइल्स को transfer करने में, 36 तरीके के apps डाउनलोड करने पर देते, iTunes का मदद लेने पर देते, लेकिन आप Type-C port आने से ये काफी ज़्यादा change हो चुका है, चलो मैं आपको एक डेमो दिखा देता हूँ, अब आप किसी भी external pen drive या SSD वगएरा को अपने iPhone से connect कर सकते हो, और बहुत ही असानी से seamlessly files को transfer भी कर सकते हो, simply आपको अपनी SSD को Type-C cable से connect करना है, और अपनी photos and videos को select करके save to files दबाना है, और SSD को select करने ला है, जिस भी नाम से हो, simple as that, फिर आप अराम से अपने SSD को अपने laptop पे connect करो और files transfer कर सकते हो, और आप Type-C के चलते किसी भी Android phone को अराम से charge भी कर सकते हो, दूसरे watches और earbuds को भी charge कर सकते हो, टीवी से mirror करना, अपने iPhone को, keyboard को connect करना, mouse को connect करना, ऐसी काफी सारी चीज़े आप अपने iPhone के Type-C port की मदद से यूज़ कर सकते हो, फाइनली, moving on to इसका camera, तो iPhone 15 के camera department में आपको एक बहुत बड़ा change कर दिया गया है, जो कि यह 48MP का primary sensor, और उसके साथ साथ आपको पहले जैसा एक 12MP का ultra-wide sensor दिया गया है, और front camera आपको 12MP का ही दिया गया है, जो कि बहुत जादा साई चीज़ है, अब मैं आपके screen में काफी सारे photos और video sample प्ले कर देता हूँ, तो आप एक करके देख सकते हो उसे, तो आइफोन सबसे जादा अपने camera की वज़े से ही famous होता है, जिसको आइफोन 15 बहुत ही अराम से और 17 तरीके से justify भी कर देता है, भले इसमें पिछले साल का 48MP का sensor दिया गया हो, लेकिन उसमें भी Apple ने एक slight improvement के लिए HDR department में, जिसमें आइफोन 15 अब जादा अच्छी और बेहतर फोटो क्लिक कर सकता है, और आइफोन सबसे जादा famous है अपनी video capturing capabilities के लिए और उसमें भी बिल्कुल भी शक नहीं रहता और उसमें शक हो भी नहीं सकता, लिटरली मैं इस बात से agree करता हूँ कि आइफोन से बहतर वीडियो कोई भी phone नहीं निकाल सकता अभी, HDR, dynamic range, सब कुछ एकदम top notch मिलती है आपको इसके camera में, चाहे वो ultra wide हो या फिर 2X का digital zoom हो, सभी में फोटो और वीडियो काफी जादा मस्ताती हैं इसके camera से, और obviously मैं आइफोन के camera का एक वीडियो के अंदर पूरा review दे नहीं सकता, क्योंकि इसके camera में बहुत अच्छी capabilities हैं तो उसके लिए मैं एक dedicated video बनाने बाला हूँ, कि इसकी photo or video capability कित्ती है जादा अच्छी है बलकि मैं आपको आइफोन के best camera settings के बारे में बताऊंगा, इसको enable करके आप अपने आइफोन से बहतर से बहतर photos and videos click कर पाऊगे, तो यह था iPhone 15 की unboxing and first impression, I hope मैंने इसके सारे points cover कियें एक एक करके, अगर मुझसे कोई भी point छूट गया हो या आपको कोई भी feedback देना हो इस video में तो comment ज़रूर से करना, तब तक के लिए 10 seconds के बाद आपके left side में आएगी S21 FE vs Pixel 7 का full in-depth camera comparison और right side में आएगी Pixel 7 की unboxing, तो आप इन दोनों videos में से जो भी चाहते हो वो enjoy करो, मैं आपसे मिलता हूँ जल एक नई वीडियो पर तब तक के लिए बाई बाई